नमस्कार, जय जोहार। क्या आप भी गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं? क्या आप भी मेमोरी टेक्निक्स और ट्रिक्स के जरिए बहुत ही कम समय में स्मार्ट स्टडी करना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि CGVYAPAM TOPPER आपको पढ़ाए? तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu classes ऐप। यहां 10 से अधिक गवर्नमेंट एग्जाम्स क्रैक करने वाले और CGVYAPAM top करने वाले योगेंद्र सर CGPSC और CGVYAPAM के अंतर्गत होने वाले सभी एग्जाम्स की तैयारी कराएंगे। तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu classes app to be the best, learn from the best.
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Yogendra Sahu classes first rank को और करें अपने CGVYAPAM CGPSC का सपना साकार। Download the app now.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Yogendra Sahu online classes में। हमने अभी तक भौगोलिक विभाजन के सभी विभागों को देख लिया है। उसके अतिरिक्त जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं मैं उन्हें आज कवर करने जा रहा हूं, जैसे कि जल विभाजक पर्वत, जैसे कि भौगोलिक विभाजन के दृष्टिकोण से कौन से पठार, कौन से पर्वत, कौन सा बेसिन किस स्थान पर है, हमारे छत्तीसगढ़ में जो पर्वत या पहाड़ियाँ हैं उनका जो ऊंचाई का क्रम है किस आधार पर है, उनकी ऊंचाई कितनी है, और भौगोलिक विभाजनों के जो अन्य अन्य विभाजन दिए गए हैं, विवरण दिया गया है, उसके बारे में हम देखेंगे। तो ये लेक्चर आप ज़रूर देखिएगा, एक प्रकार से समरी के रूप में होगा ये अन्य लेक्चरों के, तो आप इसे ज़रूर देखिएगा एक बार। और अभी तक आपने अगर पिछले वीडियोस को नहीं देखे हैं तो एक बार ज़रूर उन्हें देखिएगा ताकि आपको ये और अच्छे से क्लियर हो, क्योंकि सभी प्रायः सभी बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं। ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा इन वीडियोस को शेयर कीजिए ताकि जो अन्य स्टूडेंट्स कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं उन्हें भी इसका हेल्प मिल सके। तो आज शुरू करते हैं हम छत्तीसगढ़ के जल विभाजक पर्वत, ये कौन कौन से हैं। तो हमने पढ़ा था केशकाल पर्वत, केशकाल पर्वत या केशकाल घाटी पढ़ा था, जो महानदी और इंद्रावती नदी के मध्य जल विभाजन का कार्य करती है। अपवाह तंत्र के रूप में देखा था, महानदी अपवाह तंत्र गोदावरी को अलग करती है। बेसिन के रूप में देखा था कि छत्तीसगढ़ बेसिन और बस्तर के पठार को अलग करती है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, केशकाल पर्वत या केशकाल घाटी। फिर मैकल पर्वत श्रेणी, इसे भी हमने देखा था, ये शिवनाथ नदी और वेनगंगा के मध्य जल विभाजन का कार्य करती है। अपवाह तंत्र की बात की जाए तो आप कह सकते हैं महानदी अपवाह तंत्र और नर्मदा अपवाह तंत्र के मध्य, या फिर कह सकते हैं आप दो जिलों के मध्य। तो मैंने बताया था आपको मांडला MP का और बिलासपुर छत्तीसगढ़ का, इसकी सीमा बनाती है। ठीक, तो इसे याद कीजिएगा, मैकल पर्वत श्रेणी दो हुए। तीसरा देवगढ़ की पहाड़ी, देवगढ़ की पहाड़ी को आप याद रखेंगे गोपद और रिहंद। अगर आपको ने पठार जो हमारा पूर्वी बघेलखंड का पठार वाला लेक्चर नहीं देखा तो आप जरूर देखिएगा, उसमें मैंने बताया था जो देवगढ़ की पहाड़ी है उससे आपकी गोपद, बनास, रिहंद, नेऊर और आपकी बिजाल, ये सारी नदियाँ प्रवाहित होती हैं, तो उसे ज़रूर देखिएगा। और इसी पर देवगढ़ की जो पहाड़ी है वो आपकी गोपद नदी और आपके रिहंद नदी के मध्य में जल विभाजन का कार्य करती है, क्योंकि ये दोनों नदी एक ही डायरेक्शन में बहती हैं, उत्तर की ओर इसका ढाल है, इस वजह से तो इसके बीच में ये जल विभाजन का कार्य कर रही है, इसके मध्य में स्थित है, ऐसा कह सकते हैं। फिर कैमूर पर्वत श्रृंखला, कैमूर पर्वत श्रृंखला जो इसी देवगढ़ पहाड़ी, चांगभगार देवगढ़ पहाड़ी की ही श्रृंखला है, उस पर आप देखेंगे कि सोनगंगा और महानदी के मध्य ये जल विभाजन का कार्य करता है। सोनगंगा जो अपवाह तंत्र है और महानदी का जो अपवाह तंत्र है, क्योंकि यहाँ से एक नदी निकलती है कैमूर पर्वत से, जो है आपकी हसदेव नदी, वो आपकी महानदी में आकर मिलती है और अन्य नदियाँ उत्तर की ओर जाकर बहती है। तो ये इधर सोनगंगा अपवाह तंत्र में मिलती है महानदी में, तो बोल सकते हैं इसे कि ये भी जल विभाजक का कार्य कर रही है। फिर माखेल पठार, माखेल पठार मैंने आपको बताया था जब पठार हम पढ़ रहे थे, ईब और मैनी के मध्य में ये जल विभाजक का कार्य करती है। ईब और मैनी के मध्य में, ईब आपके खुर्जा पहाड़ी से निकला था, ठीक है, और ये मैनी नदी इसी की सहायक नदी थी, तो ये दोनों के मध्य में जल विभाजक का कार्य करता है माखेल पठार, ठीक। ये था आपके कुछ जल विभाजक पर्वत जो इम्पोर्टेंट है, आपको याद रखना है। फिर आगे हम देखते हैं छत्तीसगढ़ राज्य का भौगोलिक विभाजन। ये नक्शा है, नक्शे के आधार पर आप देखेंगे कि देखिए ऊपर से हम देखेंगे तो कन्हार बेसिन हमने कहा था, ये आपके कान्हा राम से याद किए थे, बलरामपुर में रामानुजगंज क्षेत्र में पड़ता है। रिहंद बेसिन की बात की थी तो सबसे उत्तरी सीमा में पड़ता है, वाड्रफनगर क्षेत्र में पड़ता है। फिर उसके नीचे आपके देवगढ़ की पहाड़ी है, इधर सोहागपुर बेसिन था जो कि एमपी में आता है। फिर देवगढ़ की पहाड़ियाँ थी, सरगुजा बेसिन था, हसदेव रामपुर बेसिन था, ये आपके उत्तर संभाग के मध्य में पड़ता है, ठीक है। ये आपके उत्तर पूर्व पश्चिम की दिशा में पड़ता है, ये हमने कवर किया था, ठीक। तो ये आपके पूर्वी बघेलखंड के पठार का क्षेत्र है, ये कवर हुआ। फिर पाट प्रदेश में हम जब देखें तो हम देखेंगे कि जो जसपुर सांवरी पाट है उस क्षेत्र को देखा जाए तो उसमें आप देखेंगे कि जो बलरामपुर का क्षेत्र, थोड़ा सा सरगुजा का क्षेत्र और संपूर्ण जसपुर एरिया, इसमें आपका पाट प्रदेश आता है, जिसमें मुख्य रूप से देखेंगे तो मैनपाट आपके सरगुजा क्षेत्र में आ जाता था, सरगुजा क्षेत्र में आता है मैनपाट। फिर देख रहे थे हम जारंगपाट, जारंगपाट आपके बलरामपुर मैनपाट दोनों में पड़ता है। जसपुर जो पाट था जिसे नीच पाट बोला जाता है, जो अन्य पाट की तुलना में कम ऊंचाई पर वो पूरे जसपुर में आता है। पंडरा पाट आपके जसपुर क्षेत्र में आता है। सामरी पाट जो सबसे ऊंचा पाट है इस आकार में है, वो आपके जसपुर में, बलरामपुर में आता है, माफ़ कीजिएगा बलरामपुर में आता है। और इसमें अन्य दो पाट हैं जिसका पश्चिमी हिस्सा लहसुन पाट और पूर्वी हिस्सा जमीर पाट कहलाता है, जमीर पाट। ये दोनों सामरी पाट के हिस्से हैं। तो आप देखेंगे ये रहा आपका सामरी पाट क्षेत्र, जिसमें ये लहसुन पाट और एक आपका जमीर पाट क्षेत्र पड़ता है, ठीक है, ये आप ध्यान में रखिएगा। फिर आगे हुआ ये पाट प्रदेश हमने देख लिया। फिर आगे हमने देखा था छत्तीसगढ़ का मैदानी क्षेत्र। मैदानी क्षेत्र में देखा था जिसमें आपका दो आप क्षेत्र था, ये रायपुर दुर्ग का जो मैदान है, शिवनाथ नदी और महानदी के बीच का मैदान। ये था आपका शिवनाथ का पार का मैदान, ये था आपका दक्षिण के पार महानदी के पार का सकरा मैदान। ये आपकी धमतरी महासमुंद उच्च भूमि है जो गरियाबंद से होते हुए जाती है। ये दुर्ग उच्च भूमि है जो आपके अब दुर्ग में नहीं आती, बालोद और राजनांदगांव के क्षेत्र से लेते हुए MMA में आती है, ठीक है। ये बिलासपुर रायगढ़ का मैदान था, इसी पास आपका रायगढ़ बेसिन है, यहीं पर आपका हसदेव मांड बेसिन के नाम से भी जाना जाता है, हसदेव मांड बेसिन के नाम से, ठीक है। इसी बीच में आप देखेंगे हसदेव मांड बेसिन के पास तो एक चंवर ढाल मिलेगा, चंवर ढाल, जिसका एक क्षेत्र आपका करतला आपके कोरबा में पड़ेगा, खरसिया में रायगढ़ में क्षेत्र में पड़ेगा और शक्ति शक्ति में पड़ेगा। ये था आपका चंवर ढाल, जिसे हसदेव मांड बेसिन के नाम से भी जाना जाता है, ये चंवर ढाल के नाम से जाना जाता है, ठीक है। फिर आगे हम देखे थे छुरी मितरंगा की, या उदयपुर की पहाड़ी। छुरी आपका मितरिंगा और उदयपुर की, उदयपुर आपका रायगढ़ में आता है, मितरिंगा आपका सरगुजा में क्षेत्र में आ जाता है और छुरी मेरे ख्याल से आपके कोरबा क्षेत्र में आता है, ठीक है। तो ये था, ठीक। वहीं पर ये कोरबा का बेसिन आपको देखने को मिलेगा, ये रायगढ़ का बेसिन देखने को मिलेगा। यहाँ की मुख्य नदी आपको केलो देखने को मिलेगी। कोरबा में आपके हसदेव बांध बनेगा, हसदेव नदी जब बहकर आएगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें थी। फिर आगे जब हम बढ़े थे तो ये मैकल पर्वत श्रेणी क्षेत्र, ये छूट गया। मैकल पर्वत श्रेणी क्षेत्र हमने देखा था, सीमांत उच्च भूमि है, ये सीमांत उच्च भूमि ये है, सीमांत उच्च भूमि ये है, सीमांत उच्च भूमि और ये है सीमांत उच्च भूमि। ये आपका मैदानी क्षेत्र था जो कि धान की कटोरी के कारण भी दिखाई देता है, क्योंकि सर्वाधिक धान होता है और कटोरा नुमा आकृति होने के कारण इसे धान का कटोरा कह दिया जाता है। फिर जो चापाकार आकृति थी, तो ये तीन पंख मैं आपको दिखाया था, ये बीच का पार्ट हो गया, ये एक, ये दो, एक तीन। यहाँ पर GPM Gaurela Pendra का पठार है, पेंड्रा लोरमी का पठार, ठीक। ये सारी चीज़ें देखी थी, अन्य चोटियों की ऊंचाई भी देखी थी। फिर पठार के मैदानी क्षेत्र के बाद हम जब आए थे पठारी क्षेत्र में, जो दंडकारण्य का पठार था, उसे मुख्य रूप से हमने चार भागों में देखे थे। एक कोटरी बेसिन, एक अबूझमाड़ की पहाड़ी, उससे नीचे आपके बस्तर का मैदान और ये आपको बस्तर का पठार। इससे भी दो भाग में देखा जाए तो ये उत्तर पूर्व का पठार और दक्षिण का पठार। उत्तर पूर्व में केशकाल घाटी, तेलिंग घाटी देखा था। दक्षिण के पठार में आपने बस्तरनार घाटी, दरभा घाटी, सुकमा में आप देखेंगे तो झीरम घाटी, ये सब आ जाती हैं। मैदानी क्षेत्र में बीजापुर और सुकमा क्षेत्र में जो इसका विस्तार है इसे हमने देखा था, ठीक है। इस पठारी क्षेत्र में आपके दंतेवाड़ा क्षेत्र में हमने देखा था सबसे ऊंची चोटी नंदीराज, यहाँ लौह अयस्क सर्वाधिक पाया जाता है। विशाखापट्टनम, यहाँ से लौह अयस्क को जापान के लिए भेजा जाता है विशाखापट्टनम के थ्रू। ये सारी चीज़ें देखी थी। NMDC द्वारा इसका उत्पादन किया जाता है, 14 निक्षेप हैं। तो ये मुख्य मुख्य बातें हमने देखी थी।
ठीक है, ये नक्शे से भी मैंने आपको कवर कराया जितना हो पाया मेरे से, और बाकी चीज़ें आप याद करने के बाद इस नक्शे के थ्रू ज़रूर आप रिकॉल कीजिएगा अन्य चीज़ों को। ठीक, अब पहाड़ियों के बारे में मैंने यहाँ नहीं बताया, नदी अपवाह तंत्र के बारे में नहीं बताया, शैल समूह खनिजों के बारे में नहीं बताया, क्योंकि इनके अन्य लेक्चर्स बने हुए हैं, वहाँ भी आपने अगर देखा होगा तो आपको सारी चीज़ें याद होंगी। ठीक, फिर छत्तीसगढ़ के प्रमुख पर्वत और पहाड़ियाँ एवं उच्चावच स्थल व क्षेत्र देख लेते हैं। तो पहाड़ी कौन कौन सी ये देखते हैं, तो गौर लाटा ये सबसे इंपॉर्टेंट है, 1225 मीटर सामरीपाट बलरामपुर क्षेत्र में है। नंदीराज 1210 मीटर बैलाडीला दंतेवाड़ा क्षेत्र में है। बदरगढ़ जो कि मैकल श्रेणी का सबसे ऊंची चोटी 1176 मीटर कवर्धा क्षेत्र में पड़ता है। मैन पार्ट देखेंगे तो इसमें 1152 मीटर सरगुजा क्षेत्र में पड़ता है। जारंग पाट देखेंगे तो 1045, 1145 है, 1145 मीटर ऊंचा है, बलराम क्षेत्र में पड़ता है। 1000 यहाँ लिखा गया लेकिन 1100 लेना आप। फिर अबूझमाड़ की पहाड़ी 1076 है, तो 1176 1076 में कन्फ्यूज़न बहुत होगा, तो इसलिए आप इसे 2 से 3 बार लगातार पढ़ते रहिएगा। बदरगढ़ 11, तो 11 बाद में आता है तो बदरगढ़ 10 पहले आता है, तो अबूझमाड़ ऐसे। फिर पलमागढ़ की चोटी, पलमागढ़ की चोटी जो पेंड्रा लोरमी के पठार जब हम पढ़ रहे थे, दो इंपॉर्टेंट चोटी पढ़े थे, पलमागढ़ की चोटी, लाफागढ़ की चोटी। लाफागढ़ को चित्तौड़गढ़ बोला जाता है छत्तीसगढ़ का, ये कहाँ है तो कोरबा क्षेत्र में है। पेंड्रा लोरमी के पठार का ही हिस्सा है पलमागढ़ का भी, ये पेंड्रा लोरमी के पठार का ही हिस्सा है। ठीक है, फिर जारंगपाट हो गया। देवगढ़, देवगढ़ 1033 मीटर इसकी ऊंचाई है। ठीक है, पठारी क्षेत्र की सबसे ऊंची चोटी है, ये कोरिया में पड़ता है। फिर आगे हम देखे थे चांग भकार की पहाड़ी जो कि MCB में पड़ता है। धारी डोंगरी देखे थे, धारी डोंगरी आपके महासमुंद में आता है जो कि शिशुपाल पर्वत पर स्थित है। शिशुपाल पर्वत पर महासमुंद क्षेत्र में 899 मीटर इसकी ऊंचाई है। पेंड्रा लोरमी का पठार, इसमें हमने पलमागढ़ और लाफागढ़ की चोटी तो देख ली है, उसके अलावा जो पेंड्रा लोरमी का पठार है उसकी खुद की ऊंचाई 800 मीटर है जो GBM क्षेत्र में पड़ता है। दलहा पहाड़ अकलतरा जांजगीर चांपा में पड़ता है, ये भी हमने कवर किया, 760 मीटर इसकी ऊंचाई है, 760 मीटर। डोंगरगढ़ की पहाड़ी 704 मीटर राजनांदगांव क्षेत्र में मैकल श्रेणी का हिस्सा है ये। दल्ली राजरा में 700 मीटर ऊंचाई है, बालोद में पड़ता है। दल्ली राजरा को याद कर लेना, दिल साथ में, दिल साथ में देते हैं करके, दिल साथ में देते हैं करके, तो साथ हो जाएगा, दिल से दल्ली राजरा याद हो जाएगा। ठीक, फिर छुरी उदयपुर की पहाड़ी भी पड़ेगी, जसपुर पहाड़ भी पड़ेगा। जसपुर पहाड़ का हमने पढ़ा था, ऊंचाई सबसे कम है, नीच पहाड़ कहा जाता है इसे। रामगढ़ की पहाड़ी पड़ेगी जो कि सरगुजा क्षेत्र में है, और ये जो छुरी उदयपुर की पहाड़ी है वो आपके कोरबा रायगढ़ क्षेत्र में फैला हुआ है। कोरबा में छुरी, मितरिंगा आपके सरगुजा क्षेत्र में और उदयपुर आपके रायगढ़ क्षेत्र में पड़ता है। ठीक, कैमूर पर्वत कोरिया जिले में पड़ता है, ये हमने याद किया था। कैमूर पर्वत आपके विंध्य का आगे का एक्सटेंडेड भाग है, और उसी प्रकार हमने देखा था रामगढ़ की जो पहाड़ियाँ हैं वो आपके सतपुड़ा की आगे की पहाड़ियाँ हैं। ठीक है, ये दोनों हमने देखा था।
फिर आगे देखेंगे सिहावा पर्वत, ये धमतरी क्षेत्र में पड़ता है आपका, ठीक। आरी डोंगरी, आरी डोंगरी भानुप्रतापपुर में तहसील क्षेत्र में पड़ता है, ये हमने अभी याद किया था। गड़िया पहाड़ी भी पिछले क्लास में देखा था, कांकेर कुल्हाड़ी जो है राजनांदगांव। मांझी डोंगरी, मांझी डोंगरी आपके बस्तर क्षेत्र में है। बड़े डोंगर बड़े लोग कोंडागांव, छोटे डोंगर नारायणपुर, ये याद रखना। छोटे लोग भगवान को ज़्यादा पूजते हैं ना, जो छोटा इंसान है वो भगवान के पास ज़्यादा लगा रहता है, तो छोटे डोंगर नारायणपुर, बड़े डोंगर कोंडागांव। तू कौन है, मैं कौन हूँ, तू कौन है, तू कौन है, ऐसा बड़े लोग भी बात करते हैं, तो बड़े डोंगर कोंडागांव ऐसे रिलेट कर सकते हैं आप। अलबका की पहाड़ी, उसूर की पहाड़ी मैंने बताया था बीजापुर, इसमें अलबामा की भी पहाड़ी है। एक सुकमा में था गोलापल्ली, गोलापल्ली या गोलीपल्ली। फिर सेता लेखनी की पहाड़ी जो सूरजपुर क्षेत्र में है, इसे कुदरगढ़ भी बोला जाता है, यहाँ एक कुदरगढ़ का मेला भी लगता है। माता का मंदिर है जिसे बागेश्वर या कुदरगढ़ी मंदिर भी बोला जाता है। फिर छाता पहाड़ी, छाता पहाड़ी आपके बलौदा बाजार में जो सतनाम धर्म के प्रवर्तक हैं हमारे गुरु घासीदास जी, उससे संबंधित पहाड़ी है ये। तो ये कुछ विशेष पहाड़ी थी। ये कैसे याद होगा, तो ये बार बार आपको याद करके होगा। मुख्य रूप से तो आपकी इसके 8 से 9 चोटियों की ऊंचाई जो है मेरे सारे लेक्चर्स देखते देखते आपको याद हो गए होंगे, अगर आपने सारे लेक्चर्स देखे होंगे तो। लेकिन फिर भी अगर आपने नहीं देखा है तो इसी वीडियोस को कम से कम 4 से 5 बार आप पॉज कर करके लगातार अगर पढ़ते जाएंगे तो ये चोटी की ऊंचाइयाँ आपको याद हो जाएगी। किसी भी चीज़ को याद एक बार में नहीं होता है, आपको बार बार उसे रिपीट करने पर ही याद होगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप याद कर सकते हैं इसे। फिर आगे देखते हैं कि भौतिक विभाग का विवरण, विभागों का विवरण। अब इसमें दे दिया गया है कि मैन पाट क्षेत्र कौन कौन से, पाट प्रदेश में जो मुख्य रूप से पाट, ये जो 4 क्षेत्र थे ना, पठारी, पाट प्रदेश, मैदानी क्षेत्र, पहाड़ी क्षेत्र, तो उन सब में जो मुख्य मुख्य पॉइंट है उसके बारे में यहाँ स्थिति, उसकी ऊंचाई, क्षेत्र, इसके बारे में बताया गया है। तो पाट प्रदेश पहले देखते हैं। तो मैन पाट, मैन पाट 1152 अभी पढ़े, कहाँ है तो अंबिकापुर, सीतापुर। मैंने उस दिन भी याद किया था कि ये मैन है लेकिन नाम लड़कियों वाले में है, अंबिकापुर और सीतापुर। उत्तर मध्य क्षेत्र में है, आप देखेंगे भी स्थिति के अनुसार। तो जारंग पाट ये उत्तर पूर्व में पड़ता है आपके सीतापुर एवं लुंड्रा तहसील में, कहाँ आपके बलरामपुर क्षेत्र में, ठीक है, और सरगुजा के बीच में है, इसलिए सीतापुर और लुंड्रा दोनों आता है। 1045 मीटर इसकी ऊंचाई है, 1045 मीटर, 1145 यहाँ 1000 लिया गया है, कहीं पर 1145 लिया जाता है, दोनों याद रख के चलना। सामरी पाट, सामरी पाट ये पूर्वोत्तर सीमांतर में था, सामरी तहसील में बलरामपुर के। 1250 मीटर तक इसकी लगभग ऊंचाई। गौरलाटा इसकी सबसे ऊंचा भाग है, 1225 मीटर उसकी ऊंचाई है, ठीक है, ये याद रखना था। जसपुर पाट सबसे नीच पाट है, इसमें मुख्य था बगीचा, जिसमें आपके पंडरा पाट को देखा जाता है। जसपुर था, कुनकुरी था, पत्थलगांव था। ये बगीचा तहसील में आपका पंडरा पाट है, जिसे छत्तीसगढ़ का बगीचा भी कहा जाता है। औसतन इसकी ऊंचाई है 275 से 500 मीटर। सबसे बड़ा पाट है, सबसे लंबा पाट है, सबसे ऊंचा तो सामरी पाट है, ये आपको याद रखना था।
ठीक, फिर पठारी प्रदेश हम देखते हैं, देखे थे पठार में तो पेंड्रा लोरमी पठार जो मध्य पश्चिमी क्षेत्र में पड़ता है, जो पेंड्रा, कटघोरा, लोरमी, पंडरिया तहसील में फैला हुआ है। औसतन ऊंचाई 800 से 900 मीटर। पलमागढ़ इसकी सबसे ऊंची चोटी 1080, उसके बाद लाफागढ़ था 1048, लाफागढ़ चित्तौड़गढ़ है। इसी क्षेत्र में आपका चैतुरगढ़ भी पड़ता है जो कि छत्तीसगढ़ का कश्मीर है, दोनों कोरबा में आते हैं आपके। ठीक, फिर धमतरी महासमुंद उच्च भूमि देखे थे, जिसमें धमतरी, कुरूद, राजिम, महासमुंद, गरियाबंद, सरायपाली, देवगढ़ तहसीलों में आते हैं। इसमें एक देवभोग की पहाड़ी इसी क्षेत्र में पड़ती है जहाँ से तेल नदी निकलती है, ये आपको याद रखना था। इसकी औसत ऊंचाई 400 से 900 मीटर है। धारी डोंगरी 899 मीटर जो शिशुपाल पर्वत पर स्थित है महासमुंद में, वो इसका सबसे ऊंचा चोटी है, ये आपको याद रखना है। दुर्ग उच्च भूमि, दुर्ग उच्च भूमि आपके दक्षिण पश्चिम क्षेत्र में गुरूर, संजारी, बालोद, डांडी, लोहारा, गुंडरदेही, अंबागढ़, मोहला तहसीलों क्षेत्रों में पाया जाता है, तहसीलों में पाया जाता है। औसत ऊंचाई 500 से 800 मीटर है। दल्ली राजा क्षेत्र में है वह डोंगर बोर्ड इसका सबसे ऊंचा क्षेत्र है, 700-704 मीटर। ठीक है, डोंगर बोर्ड 704 मीटर सबसे ऊंचा है। ठीक, अभी जब हम देख रहे थे डोंगरगढ़ जो पढ़े थे वही है ये, और दल्ली राज रही। फिर बस्तर का जो पठार है वो बस्तर और सुकमा में फैला हुआ है, बस्तर और सुकमा तहसील में ही आता है। ठीक है, यहाँ कोई ऊंची चोटी इसके बारे में बताया नहीं गया है। फिर मैदानी भाग में हम देखा था Surguja basin, Hasdeo Rampur basin, Korba basin, Raigarh basin, Bilaspur Raigarh का मैदानी भाग। ठीक, तो इसके बारे में हम देखते हैं तो सरगुजा बेसिन तो मध्य क्षेत्र में था, उत्तर मध्य क्षेत्र में अंबिकापुर और सूरजपुर, प्रतापपुर, सीतापुर तहसील में ये फैला हुआ है। 400 से 500 मीटर ये ऊंचा है। रामगढ़ की पहाड़ी इसमें मुख्य है जो विश्व की सबसे प्राचीनतम नाट्यशाला है। भरत मुनि ने यहाँ नाट्यशास्त्र की रचना की है। यहाँ कालिदास आए थे जिन्होंने मेघदूतम की रचना की है। ये सारी चीज़ें थी सरगुजा बेसिन के लिए। फिर हसदेव रामपुर बेसिन ये था उत्तर पश्चिम में, जहाँ दक्षिण मनेन्द्रगढ़, पूर्वी पेंड्रा, उत्तरी कटघोरा तहसील में ये फैला हुआ है हसदेव रामपुर बेसिन जिससे, ठीक है, यहाँ जलप्रपातों का एक क्षेत्र है, बहुत ज़्यादा जलप्रपात है, आप देखेंगे हसदेव नदी पर ही, तो आपकी अमृतधारा, गावार घाट, यही सब जलप्रपात, ये सब जलप्रपात आपको मिलेंगे। मांड नदी पर आपके सरभंजा जलप्रपात, तो ये सब जलप्रपात आपको देखने को मिलते हैं। ठीक है, रामपुर बेसिन हसदेव और रामपुर बेसिन के नाम से जाना जाता है, हसदेव मांड बेसिन भी कहा जाता है। ठीक, कोरबा बेसिन, कोरबा बेसिन था वो आपके दक्षिणी कटघोरा और दक्षिणी कोरबा तहसीलों में। ठीक है, उत्तर मध्य भाग में। रायगढ़ का जो बेसिन है वो पूर्वी भाग में था। रायगढ़ का बेसिन मुख्य रूप से आपके रायगढ़ बेसिन देखेंगे तो मांड नदी और केलो नदी के मध्य की भूमि को कहा जाता है। अलग से देखा जाए तो ये हसदेव और मांड का जो पूर्वी हिस्सा है उसी को रायगढ़ बेसिन कह दिया जाता है। ठीक है, फिर बिलासपुर रायगढ़, ये जो मैदानी भूमि थी वो एकदम मध्य भाग में पाई जाती है, जहाँ मुंगेली, तखतपुर और बिलासपुर मुख्य क्षेत्र हैं। ठीक है, मुंगेली, तखतपुर, बिलासपुर, ये याद हो गया। फिर पहाड़ी क्षेत्र में हम देखते हैं पैकल श्रेणी, मैकल श्रेणी जो पश्चिमी सीमांत में है, उदयपुर की छुरी की पहाड़ी जो उत्तर पूर्व भाग में है, कोरबा, धर्मजयगढ़, घरघोड़ा तहसीलों में पाई जाती हैं। ठीक है, चांग बकार जो है उस देवगढ़ की पहाड़ी हम देखे थे, देवगढ़ सबसे ऊंची चोटी थी। जैसे मैकल श्रेणी बदरगढ़ सबसे ऊंची चोटी थी, ये हमने देखा हुआ है, ये भी देखा हुआ है। ठीक है, फिर अबूझमाड़ की जो पहाड़ियाँ हैं वो हम देखेंगे। अबूझमाड़ की पहाड़ियों में सबसे ऊंची चोटी इसकी बताई नहीं गई है, 600 से 900 मीटर तक ऊंचा है। पठारी क्षेत्र में अब दक्षिण बस्तर के पठार का सबसे ऊंचा क्षेत्र यही है, अबूझमाड़ का पहाड़, पठार या पहाड़। ये नारायणपुर, पखांजूर, बीजापुर, कोंडागांव तहसीलों में फैला हुआ है। मुख्य रूप से नारायणपुर, कुछ एरिया कांकेर और कुछ एरिया बीजापुर, ये याद रखिएगा आप। ठीक है, दक्षिण पश्चिमी भाग में अबूझमाड़ की स्थिति कहाँ है? दक्षिण पश्चिम भाग में है। और दंडकारण्य की स्थिति के हिसाब से देखेंगे तो उत्तर पश्चिम भाग में, तो याद रखना है। ठीक है, फिर आगे हम देखते हैं, ये सभी देखें पहाड़ी क्षेत्र, पठारी क्षेत्र, पहाड़ प्रदेश, मैदानी क्षेत्र। ठीक है, ये सारी चीज़ें कवर की हुई है, इसलिए मैंने एक एक बार पढ़ के इसको आगे बढ़ाया है। आप पुराने वीडियो जरूर देख सकते हैं। एक कुटक राजहरा पहाड़ी आती है, कुटक राजहरा पहाड़ी, ये जो पहाड़ी है ये दुर्ग जिले का खरखरा और तांदुला के मध्य में, ये जब हम मैदानी क्षेत्र पढ़ रहे थे तो भी इसके बारे में हमने पढ़ा था। कुटक राजहरा की पहाड़ी खरखरा और तांदुला के मध्य में स्थित है। 674 मीटर इसकी ऊंचाई है। लौह निक्षेप यहाँ से भी प्राप्त होते हैं। ठीक, बसना बेसिन भी हमने बताया था कि रायपुर की उच्च भूमि के नाम से जाना जाता है, जो महासमुंद के साइड में ही पड़ता है, और ये एक निम्न भूमि, बहुत ही छोटा सा हिस्सा है बसना बेसिन। ये दोनों याद रखना आप, यह एक निम्न भूमि है और कुटक राजहरा की पहाड़ी खरखरा और तांदुला के मध्य में पाई जाती है। तो ये था आपका जो इम्पोर्टेंट पॉइंट जो छूटे हुए थे, इसे मैंने सभी चीज़ों को प्रीवियस लेक्चर्स में कवर करा दिया है, इसलिए इसे ज़्यादा डीप नहीं बताया हूँ। फिर भी मैंने कोशिश किया है कि रिलेट करते चलो। आप पुराने वीडियो ज़रूर देखिएगा, फिर ये आपको एक समराइज टाइप का लगेगा। ठीक है, अगर किसी भी प्रकार का डाउट होता है तो आप हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, और इसके आगे हम चालू करने वाले हैं इतिहास। इतिहास लगातार एक ही चीज़ को पढ़ते रहने से बोरिंग पार्ट हो जाता है, इस वजह से हमने सोचा है कि हम अल्टरनेट चेंज कर करके कुछ ना कुछ नई चीज़ें लाते जाएंगे। जैसे अभी भौगोलिक चीज़ों में छत्तीसगढ़ के बारे में धरातली रूप से क्या है, कैसा है, भौगोलिक विभाजन कैसे, मिट्टी नदी कैसी है, इन सब के बारे में पढ़ा। अब हम इतिहास पढ़ेंगे। इतिहास हो सके तो आपके उसके बहुत सारे वीडियोस बनेंगे, क्योंकि बहुत बड़ा पोर्शन होता है इतिहास। उसके बाद इतिहास जब पढ़ लेंगे तो हम जनजाति चालू कर देंगे, लोक कला पर्व संस्कृति चालू कर लेंगे। तो इस प्रकार से अल्टरनेट चेंज कर करके पढ़ेंगे ताकि इंटरेस्ट बना रहे। ठीक, तो आज की वीडियो में इतना ही, आगे देखते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।